हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। आज का व्लॉग मैंने स्टार्ट किया है दोपहर के खाने बनाने से। तो यहाँ पर मैं बना रही हूँ दाल चावल, जो कि हम सब के बहुत ज़्यादा फेवरेट होते हैं और सबसे इजी खाना। जब मुझे खुद समझ नहीं आ रही होती खाना बनाने का तो फिर मैं दाल चावल बना लेती हूँ, क्योंकि ये ऑल टाइम आपको अच्छे लगते हैं और ये खाए जाते हैं। और मामा गई हुई थी स्कूल और आज वो मुझे कुछ बता के नहीं गई थी कि क्या बनाना है क्या नहीं बनाना। चिकन वगैरह खाने का हमारा बिल्कुल दिल नहीं चाह रहा था, तो मैंने कहा एक ऑप्शन है दाल चावल, अगर मामा ने रोटी खानी होगी तो वो रोटी खा लेंगे, राइस भी बॉईल कर लेंगे, साथ में राइस भी हो जाएंगे। तो बस यहाँ पर मैं कुकर में बनाऊँगी जो कि झटपट से बन जाती है और येलो दाल हम दोनों बहनों की ऑल टाइम फेवरेट होती है। बस जल्दी से वही रेडी करूँगी। मैंने दो ग्लास इसमें पानी डाला था। हम लोग बहुत आसानी वाली जो दाल होती है ना, जो बहुत ईजी होती है, वो बनाते हैं। इसमें ज़ीरे धनिया का पाउडर डाला, मिंट पाउडर डाला, रेड चिली पाउडर डाला मैंने इसके अंदर और हल्दी डाली। बस ये सारा कुछ मसाला डालने के बाद इसके अंदर मैं डाल दूँगी दाल येलो वाली। मैंने उसको सोक करके रख दिया था और वो 10-15 मिनट में अच्छे से कुक हो जाती है। फिर उसके बाद आप सिंपल इसको तड़का लगा लो और बहुत ही डिलीशियस लगती है। और यहाँ पर बस मैंने डाल दिया था इसके अंदर दाल और इसको पकने के लिए रख दूँगी। तो दाल यहाँ पे हमारी कुक हो रही थी। उसके बाद उसके बाद ना मेरी बहन ने बनाया था पैक बेसन का, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। हम दोनों ये ज़रूर लगाती हैं एक दो दिन छोड़ छोड़ के। तो आज बनाया हुआ था उसने, जब मैंने कहा चलो मैं आपके साथ भी शेयर कर देती हूँ। वैसे वो बनाती है, मुझे बनाने नहीं आता, बना के वो दे देती है, बस मैं अप्लाई करती हूँ। इतना अच्छा रिज़ल्ट है इसका, इससे आपकी स्किन इतनी अच्छी क्लियर हो जाती है, स्मूथ हो जाती है और बहुत अच्छा रहता है आपकी स्किन के लिए। तो अच्छा है ना, आप प्रोडक्ट्स वगैरह इतने ना यूज़ करो या नेचुरल जो टोटके वगैरह होते हैं ये कर लो तो ये ज़्यादा अच्छे रहते हैं, आपकी स्किन भी अच्छी रहती है इससे। तो बस यहाँ पर उसने मुझे ये बना कर दिया था, ख़ुद उसने अप्लाई कर लिया था। अब यहाँ पर मैं करूँगी इसको अप्लाई, अच्छे से थिक सा इसकी लेयर लगानी है ताकि ये अच्छे से ड्राई हो जाएगा ना, तो अच्छे से आराम से रिमूव हो जाता है, कोई गंदा नहीं होता, कुछ भी नहीं होता। बेसन जैसे ही ड्राई होता है ना, आपने बस बेसन के आगे जाके हल्का सा इसको रब करना है, स्क्रब करते हैं आपने, उस तरीके से ये हल्का सा खुद ही पील ऑफ हो जाता है, रिमूव हो जाता है। उसके बाद आपने सिंपल किसी लाइट सा जो फेस वॉश होता है ना, या फिर उससे धो लो, या फिर कोई भी साबुन या ऐसे ही साफ़ पानी से वॉश कर लो और थोड़ी देर बाद आपने जो फेस वॉश यूज़ करना है वो कर लो, क्योंकि फेस वॉश हार्श होता है तो आप ना लाइट ही यूज़ किया करो। तो बस मैं यहाँ पर वो अप्लाई करूँगी, उसके बाद साथ में हमारी स्किन केयर भी हो जाएगी और हमारा साथ में खाना भी रेडी हो रहा था। दाल मैंने रख दी थी, चावल जो है मैं थोड़े बाद में रखती हूँ क्योंकि गैस बहुत कम आ रही थी। मैंने कहा पहले दाल तो रेडी हो जाए उसके बाद ही मैं जो है ना चावल बॉईल करने के लिए रखूँगी। तो बस यहाँ पर मैंने अप्लाई किया था अपना मज़ेदार सा फेस पैक और उतनी देर में हमारी जो दाल है वो भी अच्छे से गल चुकी थी। यहाँ पर मैं आ गई थी इसको तड़का लगाने के लिए। यहाँ पर मैंने तीन या चार चम्मच जो है घी लिया होगा और सिंपल देसी घी नहीं है, सिंपल घी है। मुझे दाल के अंदर वैसे कुछ लोगों को अच्छा लगता है देसी घी का तड़का, पर मुझे इस इस वाले घी का ज़्यादा अच्छा लगता है। मैंने तड़के में घी डाला और साबुत ज़ीरा डाला, दो चुटकियाँ और एक चम्मच मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया और गोल लाल मिर्ची ऐड की जो कि हमें काफ़ी अच्छी लगती हैं। हल्की सी वो भी सौते हो जाएंगे, उसका कलर चेंज हो जाएगा तो आपने दाल को लगा लेना है तड़का। लास्ट में हम इसके अंदर ऐड करेंगे हरी मिर्चें और हरा धनिया। और यहाँ पर हमारी बहुत ही मज़ेदार सी और सिंपल सी दाल जो है वो रेडी हो गई थी। और यहाँ पे राइस भी रेडी कर कर खाना वगैरह खाने के बाद यहाँ पे मैं हो चुकी थी फ्री और खाने की मैंने वीडियो नहीं बनाई क्योंकि बहुत ही ज़्यादा जल्दी जल्दी खाना खाया था, क्योंकि मुझे आज जाना था पढ़ने, एपटेक जाना था, क्योंकि एक दिन मेरी छुट्टी होती है और एक दिन मेरी क्लास होती है, तो आज मुझे जाना था। और यहाँ पे मैंने अपना अबाया वगैरह प्रेस करके रखा हुआ था, स्कार्फ भी रेडी रखा था और बैग जाने से पहले मैं चेक कर लेती हूँ, अगर कोई चीज़ नहीं होती तो फिर सारी सेट करके रख लेती हूँ, पैसे वगैरह मामा से लेने होते हैं। तो बस यहाँ पर अब मैं जा रही थी पढ़ने के लिए और यहाँ पर मैं बैठ चुकी हूँ बस में। फाइनली यार मुझे बस में जगह मिल गई है, वरना मैं जब भी जाती हूँ ना मुझे बस में बिल्कुल जगह नहीं मिलती, क्योंकि जिस वक्त मैं जाती हूँ दोपहर का टाइम, उस टाइम इतना ज़्यादा रश होता है, तो बस ना बस मिलती है मुश्किल से और मैं कहती हूँ बस जाओ। और आप जिस दिन जगह नहीं मिलती ना उस दिन इतना थका हुआ आपको फ़ील हो रहा होता है, बस वहाँ पर जाके भी दिल नहीं करता कुछ करने का। पर आज मैं बहुत ज़्यादा रिलैक्स होकर आई थी तो काफ़ी अच्छा रहा और मूड भी सही रहा था। और आज हमारा जो टीचर है वो भी चेंज हुआ था, तो आज का एक्सपीरियंस अच्छा था, पर आज उनकी पहली क्लास थी तो उन्होंने अच्छा खासा हमसे काम करवाया, पर मज़ा आया पढ़ने का। तो बस अब यहाँ पे हमारी हो गई थी छुट्टी, पाँच मिनट बाकी थे तो मैं अपनी जो सारी चीज़ें हैं ना वो सेट करके बैग में रख लेती हूँ, क्योंकि मेरा चश्मा वगैरह भी सामने सब कुछ पड़ा होता है। तो मैं चश्मा लगाती नहीं हूँ वैसे, जब मुझे बोर्ड से कुछ देखना होता है ना तो तभी लगाती हूँ और उसके बाद फिर उतार देती हूँ, क्योंकि मुझे बिल्कुल आदत नहीं है ग्लासेस वगैरह लगाने की। जब कुछ नहीं दिखता तो फिर लगा लेती हूँ, वरना मैं रहने देती हूँ। तो बस यहाँ पर अब चलते हैं घर की ओर और पाँच मेरी पाँच बजे मेरी तकरीबन छुट्टी हो गई थी। तो यहाँ पर मैं फिर से बस में बैठ गई और आज फिर जाते हुए भी मुझे जगह मिल गई थी, वरना आते हुए भी नहीं मिलती, क्योंकि सबका छुट्टी का टाइम होता है तो अक्सर बस जो है वो भरी हुई होती है। पर आज भी मुझे जगह मिल रही थी, आज का लक मेरा बहुत अच्छा था। तो आज के व्लॉग यहीं पे एंड करते हैं, कल का यहीं से कंटिन्यू करूँगी। I hope आपको आज का मेरा व्लॉग अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो please like share comment and subscribe to my YouTube channel. Thank you so much for watching. फिर मिलेंगे एक अच्छे से व्लॉग के साथ। लव you all, अल्लाह हाफिज़ जी, बाय बाय।
I know you told your friend you're not.